दो दिन में दो होमगार्ड की हत्या। छपरा स्थित रिमांड होम में आज सुबह होमगार्ड जवान चंद्रभूषण सिंह की हत्या बाल कैदियों ने चाकू से गोंद कर कर दी। घटना उस वक्त हुई जब सुबह चंद्रभूषण सिंह कैदियों के हालात का जायजा लेने वार्ड के अंदर गए। सभी कैदियों ने उन्हें पकड़ लिया और पहले जमकर पिटाई की और चाकू घोंपकर हत्या कर दी। घटना के वक्त दो अन्य होमगार्ड जवान भी मौजूद थे, जिन्होंने किसी तरह चंद्रभूषण सिंह को बाहर निकाला और इलाज के लिए अस्पताल ले गए। हालांकि वहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। होमगार्ड जवान हत्याकांड की जांच करने आए डीआईजी सारण प्रमंडल विकास कुमार ने एसपी सारण गौरव मंगला के साथ बाल सुधार गृह पहुंच हत्याकांड की जांच की। डीआईजी विकास कुमार ने बताया कि अभी हत्याकांड की जांच की जा रही है। जांच में प्रथम दृश्य बाल आवासियों द्वारा चाकू घोंपकर हत्या करने की बात सामने आई है। सारण पुलिस के वरीय अधिकारी मामले की जांच कर रहे हैं और जांच पूरी होने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है। वहीं गृह रक्षा वाहिनी स्वयंसेवक संघ के जिला सचिव दीपक कुमार ने कहा कि गृह रक्षा वाहिनी के जवानों की विषम परिस्थितियों में ड्यूटी करते हुए अपनी जान गंवा रहे हैं। जिला सचिव दीपक कुमार ने कहा कि एक दिन पूर्व डोरीगंज थाना में ड्यूटी कर रहे एक जवान की मौत इलाज के लिए पीएमसीएच में जाने के क्रम में हो गई थी, जिन्हें बालू लदे ट्रक ने रौंद दिया था। वहीं दूसरे जवान की हत्या बाल आवासियों द्वारा रिमांड होम में कर दिया गया है। अगर दोनों घटनाओं में शामिल अपराधियों की पहचान कर उन्हें पकड़ा नहीं गया तो आंदोलन किया जाएगा। सुनिए क्या कुछ कहा विकास कुमार ने।
सिंह गृह रक्षक थे, उनकी हत्या हो गई है। पुलिस छानबीन जारी है, अनुसंधान किया जा रहा है।
सर क्या कारण सामने आ रहा है?
वो सब अनुसंधान के क्रम में बातें आएंगी।
किन चीजों से हत्या हुई है सर? किस चीज़ से हत्या की गई है?
चाकू चाकू मारकर।
सर कितने लोग कितने लोग शामिल थे इसमें? सर कितने लोग शामिल?
वो अनुसंधान का विषय है, अभी अनुसंधान किया जा रहा है।
रिमांड होम में बाल आवासियों के पास चाकू गई कैसे, अब देखने वाली यह बात होगी कि पूरी जांच पड़ताल के बाद क्या खुलासा हो पाता है।